इस प्रोग्राम में हिस्सा लेने वालों की राय उनकी अपनी है डिस्कवरी, कम्यूनिकेशन्स और उसे जुड़े लोगों की नहीं। प्रोग्राम में कुछ पुरानी तस्मीरियां और क्लिप्स है और कुछ घटनाओं का नाटकी और रुपांतरन किया गया है। सिधार्थ सद्भाई जवाबों की तलाश में हैं। सुभाष चंद्र भोस के साथ हुआ क्या था। सुभाष चंद्र भोस दमिस्ट्री। हमारी आजादी की लडाई में कई हीरोस शामिल हैं। इन में से एक हीरो ऐसा है जो आज भी खबरों में बना रहता है। सुभाष चंद्र भोस या नेता जी जो इंडियन नाशनल कॉंग्रेस के प्रेसिडेंट थे। दूसरे विश्वयुद्ध के दोरान वो इंडियन नाशनल आर्मी के लीडर भी थे। लेकिन उनकी मौत से जुड़ी मिस्ट्री आज भी उनकी जिंदगी परहावी है। ओफिशिल रिपोर्ट के मुताबे वो 18 अगस्त 1945 को एक प्लेन क्रेश में मारे गए थे। तो आखिर नेता जी के साथ हुआ क्या था। इस सवाल के साथ कई लोग जगहें और इंटरनाशनल पॉलिटिक्स जुड़ी हुई है। आखिर भारत सरकार ने उनकी मौत से जुड़ी फाइल्स को सतर सालों तक तबाय क्यों रखा। क्या ये सच है कि इंदिया वापस आने के बाद नेता जी भेस पदल कर एक साथू की तरह रह रहे थे। क्या सुभाष चंद्रबोस उस प्लेन ट्रैश वाले दिन कहीं और थे। सुभाष चंद्रबोस ने 17 अगस्त 1945 की पूरी रात सैगौन में मेरे दादा जी के घर बिताई थी। वो अगले दिन यानी 18 अगस्त को भी साइगौन में ही थे। उनकी मौत एक प्लेन क्रैश में हुई थी। इस बात को लेकर कोई शक नहीं है। लेकिन उनका डेट सर्टिफिकेट 43 साल बाद क्यों इशू किया गया। क्या ये सिर्फ कोई दिफाक था कि नेता जी की मौत उसी दिन होई जब जब जपैन ने सरेंडर किया और दूसरा विश्यूयद खत्म हुआ या कहानी कुछ और थी। मुझे नहीं लगता कि उनकी मौत हुई थी। वो शायद दच्छिप गए थे। आखिर वो कौन सा सच है जिसे सामने नहीं आने दिया जा रहा। 17 अगस्त 1945 की दोपह है। इंडियन नैशनल आर्मी के कमांडर सुभाष चंदर वोस साइगॉन वियतनाम में एक कनवर्टेट जैपनीज मिट्सुबिशी सैनी बॉंबर में सवार हुए। उनके साथ थे उनके ADC करनल हबीबुर रह्मान और मैंचूरिया में जपैन की कौन्टंग आर्मी के वाइस चीफ लेटिनिन जनरल सुनामासा शिडाई। फ्लाइट प्लान के मुताबिक ये लोग ताइवान के एक शहर ताइहोकु जा रहे थे। वहाँ से इन्हें मैंचूरिया के शहर डाइरेन और फिर टोक्यो जाना था। लेकिन प्लेन अचानक वियेटनाम के एक शहर तुरेन में रुख गया। अगली सुबह ये प्लेन साथ चाइना सी के उपर से होते हुए तुरेन से ताइहोकु पहुचा। ताइहोकु में लंच करने के बाद ये लोग दोपहर दो बजे मैंचूरिया के शहर डाइरेन जाने के लिए फिर से प्लेन में चड़े। अचानक 2000 फीट की उचाई पर प्लेन में एक धमाका हुआ। पोट इंजिन में आग लग गई और प्लेन नीचे आने लगा। दो पाइलेट्स और जनरल शेडाई की फोरण ही मौथ हो गई। नेता जी बुरी तरह जल गए और उन्हें ताइहोकु फील्ड हस्पिरिल ले जाया गया। उस शाम सुभाष चंद्रबोस की मौथ हो गई। नेता जी, जनरल शेडाई और दोनों पाइलेट्स का अंतिम संसकार 20 अगस्त 1945 को ताइहोकु क्रेमेटोरियम में कर दिया गया। ये जेपैन की तरफ से दिया गया ओफिशल बायान है। लंडन के वाइट हैकर सिधार्त सद्भाई इस प्लेन क्रेश थेरी को नहीं मानते। वो 2012 से इसकी इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। मेरा ये मानना है कि ताइहोकु प्लेन क्रेश हुआ ही नहीं था। ताइवान गवर्मेन का कहना है कि उस दिन कोई प्लेन क्रेश नहीं हुआ। साथ ही हमारे पास ऐसे और भी एविडिन्स हैं जिन से पता चलता है कि इस पूरे इंसिडेन को कवर अप करने की कोशिश की गई। उनके पास ऐसे आईविट्नेस्स, नर्सिज, डॉक्टर्स थे जिनोंने बताया कि उन्होंने कैसे निता जी का इलाज किया। चलने के निशान थे। और यहां तक ये भी बताया कि उनके मरने से पहले उन्होंने क्या कहा था। मुझे ही लगता है कि नेता जी ने जपान की मदद से ये सब खुद ही प्लान किया था. वो अकेली ये सब नहीं कर सकते थे, जापनीज उनकी मदद कर रहे थे. इन्वेस्टिकेशन की शुरुवात में ही, ब्लैक हैट हैकर्स के एक इंटरेट ग्रोप अनॉनिमस ने सद भाई को कुछ सुराग दिये. शायद वो भी नेता जी से जुड़े सच सामने लाना चाहते हैं. अनॉनिमस ग्रोप इस केस में बहुत इंटरेस्ट ले रहा था. वो लोग मेरी मदद कर रहे थे. उनकी मदद से मेरी इंवेस्टिकेशन सही डिरेक्शन में जा रही थी. ऐसा लग रहा था कि उन्हें इस बारे में काफी कुछ मालूम था और वो मुझे कुछ एविदेंस दे कर इस केस को सॉल्व करना चाहते थे. मुझे एनॉनिमस से पहली लीड 2014 के आसपास मिली. मुझे एक इमेल आया जिसमें एक बहुत ही पुरानी वीडियो क्लिप थी और लिखा था कि उसमें एक इंसान है जिसमें मुझे इंट्रेस्ट है. उस क्लिप को पाँच या छे बार देखने के बाद मैं समझ पाया कि एक्चुली इंपॉर्टेंस सामने देखने वाले लोगों की नहीं थी, बलकि उनके पीछे खड़े एक इंसान की थी, क्योंकि वो काफी कुछ सुभाश चंद्रव बोस जैसे लग रहे थे. जवाब धूनने के लिए सद्भाईब मॉस्को के लिए रवाना हो गए. अगर नेता जी 1945 के उस प्लेन क्रैश में बच गए थे, तो उन्होंने अपनी बाकी की जिंदगी कैसे काटी? ये जानने के लिए रश्या की राजधानी एक एहम लोकेशन है. उनके दिल में तो इंडिया बसता था, पर क्या उनकी सोच, उनकी आइडियालोजी रश्यन थी? वो सोवियत रश्या में आजाद थे या एक बंदी थे? शायद मेमोरियल में इसके बारे में कुछ पता चल सकता है. मेमोरियल मॉस्को में एक और्गनाइजेशन है, जहां लोग अपने विछड़े हुए उन परिवार बालों के बारे में जान सकते हैं, जिन्हें सोवियत गुलाग भेज दिया जाता था. सोवियत गुलाग साइबेरिया के वो लेबर कैम्स हैं, जिन्हें 1930 में डिक्टेटर स्टैलिन ने बनवाया था. इन में सोवियत कम्यनिस्ट शासन के विरोधियों को देश द्रोही मान कर काम करने और मरने के लिए छोड़ दिया जाता था. उस समय सोवियत यूनियन में फॉरिनर्स ज्यादातर मॉस्को में ही रहते थे. उनसे जुड़े केसेस के रिकॉर्ड्स, FSB नाम की और्गिनाजेशन में रखे गए हैं, जो पहले KGB यानि सोवियत सीक्रेट पुलिस हुआ करती थी. पर यहाँ से कुछ पता नहीं चला. सुभाष चंदर बोस के केस में हमें ये पता लगाना है कि क्या उनकी गिरफतारी से जुड़े कोई रिकॉर्ड्स हैं, ये भी हो सकता है कि उनके नाम की स्पेलिंग कुछ और लिखी हो या फिर उनहें किसी दूसरे नाम से रखा गया हो. इन सारी पॉसिबिलिटीज को चे दस्वीरों को इस्तिमाल करने के लिए परमिशन दिलवाती है. सत्भाई ने ओल्गा को उस फुटेज की क्लिप दी, जिसमें ताशकंट में भारत और पाकिस्तान के बीच, 1966 में हो रही पी स्टॉक्स के दौरानिक मिस्ट्री इंडियन नजर आ रहा था. सत्भाई ने इसे फिर उन्होंने इसे अपनी फिल्म एरिटिंग मशीन पर चलाया और फुटिश को कमपाईल करके डिजिटाइज कर लिया. अब, फोरेंसिक अनालिसिस के लिए इसे एक फॉर्मैट में कनवर्ट किया जा सकता है. दटाश केंट मैन को इस तस्वीर में भारत के प्राइम मिनिस्टर लाल बहादुर शास्त्री और पाकिस्तान के प्रेसिडेंट अयूग खान के पीछे खड़े देखा जा सकता है. क्या ये सुभाश चंद्र बोस हो सकते थे? अगर हाँ, तो 1945 में उनके गायब होने और 1916 के पी स्टॉक्स के बीच क्या कुछ हुआ था? क्या वो इस बीच मॉस्को में ही थे? दॉक्तर पुरबी रोई भी मॉस्को में रहती आई हैं. ये मॉस्को यॉनिवर्सिटी में एक विजिटिंग प्रोफेसर हैं. 1994 में कैलकटा की एशियाटिक सोसाइटी ने उन्हें भारत और रश्या के रिलेशन्स पर आर्काइवल मिटीरियल्स जमा करने के लिए रश्या भेजा था. जहां उनकी मुलाकात, अलेक्जैंडर कोलेशनिकॉफ से हुई, जो उस वक्त सोवियत आर्मी के एक मेजर जनरल थे. अलेक्जैंडर कोलेशनिकॉफ मेरे एक अच्छे दोस्त थे. सोवियत यूनियन के बाट जाने के बाद वो मिलिटरी आर्काइव के साथ जुड़ गए और उन्होंने कुछ आर्टिकल्स और बुक्स लिखी. अलेक्जैंडर कोलेशनिकॉफ ने कहा था कि उन्हें जी आर्यू या ग्रू मिलिटरी आर्काइव में सुभाष चंदर बोस से रिलेटिड बहुत से पेपर्स मिले थे. तो मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि क्या वो 1945 के बाद यानि उस प्लेइन क्रैश के बाद सुभाष चंदर बोस के जिन्दा होने से रिलेटिड कुछ इन्फरमेशन निकाल सकते हैं। उन्होंने कहा आप सोच नहीं सकती वहां कितने सारे पेपर्स हैं। अथोरिटीज ने उन्हें बिना पेन या पेपर के वहां जाने की पर्मिशन दी, यानि उन्हें सारी इन्फरमेशन याद करके लानी थी। तो मैंने उनसे कहा कि आप सिर्फ नंबर दिमाग में रखें और वहां जो लोग थें उनके नाम और डेट याद कर लें। कलस्निकोव ने बताया कि अक्टूबर 1946 में एक काबिनेट मीटिंग में ये चर्चा हुई कि नेता जी के साथ आगे क्या करना चाहिए। और इस मीटिंग में स्टालिट, याकोव मलिक, वाशिंस्की और मोलतोव भी शामिल थे। मोस्को में अपनी इन्वेस्टिगेशन के दौरान पूर्वी रॉय को जो आकाइव्स में सीक्रेट माटिरियल्स मिले, वो अब रिसर्चर्स की पहुँँच से बिलकुल बाहर है। ये सीक्रेट फाइल्स पोडल्स्ट में और मोस्को में पूर्व सोवियत सीक्रेट पुलीस या केजीबी के हेट्वार्टर्स में मौजूद हैं। सुभाष चंद्र बोस द्वारा बनाई गई फावर्ट ब्लॉक पार्टी के श्री जॉयंता रॉय 1990 के आखरी सालों में एक भारतिये पार्लियमेंटरी डेलिगेशन के साथ मौस्को गए थे। उनकी मुलाकात भी कॉलस्निकॉफ से हुई। अलेक्सेंडर कॉलस्निकॉफ ने हमें कुछ फोटोग्रेफ्स दिखाए। नेताजी मौस्को में आजाद हिंद गवर्णन्ट की एंबसी में थे। वो फोटोग्रेफ्स 1946 के थी। तो 18 अगस्त 1945 वाली ये कहानी सही नहीं हो सकती। सुभाष चंदर बोस्ने ब्रिटिश रूल को चुनौती देते हुए 1943 में सिंगापॉर में गवर्मेंट औफ फ्री इंडिया इन एक्जाईल की स्थापना की। इस गवर्मेंट को सोवियत यूनियन ने मानिता दी थी। हाला कि सेकंड वर्में सोवियत यूनियन ब्रिटिन को सपोर्ट कर रहा था। तो क्या इसी बात ने नेता जी को डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी दी। और 1945 में वार खत्म होने के बाद वो स्टालिन के रशिया में सेफ रह पाए। मुझे लगता है कि USSR और Great Britain के बीच एक सीक्रेट पैक था। मैं ऐसा क्यों सोचता हूँ ? क्योंकि इंडिया में उस वक्त जो कुछ हो रहा था उससे Great Britain खुश नहीं था और वो हालात को पूरी तरह आउट आफ कंट्रोल नहीं होने दे सकता था। सुभास चंद्र बोस के गायब होने को उनकी मौत नहीं कहा जा सकता। मुझे भी लगता है कि वो डिसपियर हो गय थे। लेकिन 1973 पर में स्टैलिन की मौत के बाद क्या नेता जी के लिए हालात बदले ? मुझे लगता है कि स्टैलिन की मौत के बाद पूरा कॉंसेप्ट ही बदल गया था। इसलिए एशिया और इंडिया की तरफ सबका एटिट्यूट भी बदला। अगर इस वर्जिन पर यकीन करें तो मुझे इस बात पर डाउट होता है कि सोवियत यूनियोन को सुभास चंद्रबोस की जरूरत थी। स्टैलिन की मौत के बाद सोवियत यूनियोन के लिए सुभास चंद्रबोस की इंपोर्टेंस ज्यादा नहीं रही थी। उनकी एहमियत तो बस स्टैलिन के दौर में ही थी। नेता जी मौसको में 1945 से 1903 तक यानी स्टालिन की डेथ तक थे। और हम कह सकते हैं कि वो स्टालिन की कस्टडी में थे। नए सोवियत यूनियन में क्या सुभास चंद्रबोस की एहमियत नहीं रही थी। और क्या उन्हें मार दिया गया था या गुलाग भेज दिया गया था। क्योंकि Communist Party of India के कोफाउंडर अबानी मुखर जी समेथ 45 भारतियों को स्टैलिन के ओरडर पर 1937 और 1949 के बीच गोली मार दि गई थी। नेता जी के साथ क्या हुआ? इन सवालों के जवाब कहीं मॉस्को की लुब्यांका प्रिजन के सीक्रिट रिकॉर्ड्स में तो मौजूद नहीं। इस बीच सद्भाई एक संसानी खेज दावे को इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। अगर ये दावा साबित हो गया, तो इससे प्लेन क्रैश वाली थेरी जूटी साबित हो सकती है। सिधार्थ सद्भाई 1966 के फिल्म क्लिप की एक डिजिटल कॉपी लेकर मौस्को से लंडिन लॉट आते हैं। इस फिल्म में एक मिस्ट्री मैन है, जिसे सद्भाई ने नाम दिया दाशकेंट मैन। इस नाम को लेकर काफी हेडलाइन्स बनी। लेकिन ये बड़ा सवाल अब भी बाकी था, कि क्या ये ताशकेंट मैन ही सुभाश चंद्र बोस थे। वो पूरी तरह बोस जैसे नहीं लग रहे थे। लेकिन क्या ऐसा प्लास्टिक सर्जरी की वज़े से हो सकता था। तस्वीरों के फोरेंसिक फेशिल एनालिसिस से जवाब मिल सकता था। सद्भाई लंदन से ट्रेन पकड़कर इंग्लेंड के उत्तर में मौझूद यौक नाम के एक शहर में जाते हैं। यहां वो मिले फोरेंसिक स्पेशलेस्ट लीन मिलर से। मिलर पहले ब्रिटिश आर्मी के सिग्नल्स रेजिमेंड में काम कर चुके हैं। अब यौक्स के बाहर उनकी एक फोरेंसिक लेबारिटरी है। मिलर इस विज्वल एविडेंस का एनालिसिस करते हैं। वो नेता जी और दटाशकेंट मैं की पिक्चर्स को कमपेर करते हैं। लेकिन यह आसाल नहीं था। पर मिलर ने यह नतीजा निकाला कि नेता जी और दटाशकेंट मैं के एक ही इनसान होने की संभावना काफी ज्यादा है। यह ऐसी पहली साइन्टिफिक स्टडी थी जिसके हिसाब से दटाशकेंट मैं ही शायत सुभाष चंद्रबोस थे। तो अगर सुभाष चंद्रबोस जनवरी 1966 की ताशकेंट पी स्टॉक्स में मौजूद थे। तो हम अब भी ये कैसे मान सकते हैं कि 1945 के एक प्लेन क्रेश में उनकी मौथ हो गई थी। नेता जी के ग्रेंड नेफ्यू चंद्रकुमार बोस प्लेन क्रेश थेरी पर सवाल उठाते हैं। उनके दादा सरच चंद्रबोस सुभाष चंद्रबोस के बड़े भाई थे। वो एक जाने माने वकील भी थे। हबिबुर रह्मान शायद प्लेन क्रेश थेरी को साबित करने के लिए में विटनेस थे। और वो 1946 में मेरे दादा सरच चंद्रबोस से मिलने कॉलकाता आये थे। वो अपनी आयने युनिफॉर्म में थे। सुभाष चंद्रबोस की मौत हुई थर्ड डिग्री बर्न से। जनरल शिटाई भी मारे गए, कई और लोग भी मारे गए। लेकिन हबीब उर्रह्मान प्लेन से सेफली बाहर कूद गए। हबीब का कहना था, मैंने सुभाष को बचाने की कोशिश की। मैं आग बुझाने के लिए पीछे से उनसे लिपट गया। मेरे दादा ने उनसे पूछा, हबीब आपने क्या पहन रखा था। वो बोले क्यों सर, यही उनिफॉर्म पहनी थी, तो उन्होंने पूछा यही वाली उनिफॉर्म, हबीब बोले हाँ यही, लेकिन उस पर जलने के कोई निशान तक नहीं थे। हबीब ने कहा सुभाष चंद्रबोस ने उस वक्त यह घड़ी पहन रखी थी, जिसके स्ट्रैप पर जलने के हलके से निशान थे। मेरे फादर उस घड़ी को लंडन की एक लैब में ले गए और उसकी टेस्टिंग करवाई। पता चला कि वो निशान आग का था ही नहीं, घड़ी के स्ट्रैप पर एसिड लगाया गया था। नेता जी ऐसी घड़ी कभी नहीं पहनते थे। मेरे दादा ने मेरे फादर से कहा, हवीब सच नहीं बोल रहा है, वो वही बोल रहा है जो उसका लीडर उससे बुलवाना चाहता है। 1999 में, Government of India ने मुखर्जी Commission of Inquiry बिठाई। भारत के सुप्रीम कोर्ट के एक रिटायर जज, जस्टिस मनोश मुखर्जी इस Inquiry के हेट थे। इस Commission का मकसद था, नेता जी सुभाष चंद्रबोस की मौत को इंवेस्टिगेट करना। साथ सालों तक, ताइवान, जपैन और रश्या में सुबूत धूडे जाते रहे। इस Inquiry Commission की रिपोर्ट कांट्रोवर्शिल थी। मुखर्जी कमिशन की रिपोर्ट के हिसाफ से, सुभाष चंद्रबोस की मौत 18 अगस्थ 1945 को टाइपे में प्लेन क्रेश में नहीं हुई थी। जैसा की माना जाता था। प्लेन प्रैश्टो नेता जी के बच निकलने के लिए जपैन की मदद से चली गई एक चाल भी। टोक्यो के रिंको जी टेंपिल में रखी गई जिन अस्थियों को सुभाष चंद्रबोस की बताया जाता है। वो असल में एक जैपनीज सोलजर इचोरो अकूरा की है। सुभाष चंद्रबोस के एक और ग्रेंड नेफ्यू आशीश रे एक जर्नलिस्ट हैं जो लंडिन में रहते हैं। वो इस रिपोर्ट से सहमत नहीं है। भारत सरकार ने मुकरजी कमिशन की रिपोर्ट को एकसेप्ट नहीं किया है। पहली बात ये के सुभाष चंद्रबोस के साथ जो 6 लोग क्रैश में जिन्दा बच गए वो इस हादसे को सच बताते हैं। दूसरी बात जब नेता जी की अस्पताल में मौत हुई तब उनके साथ 5 और लोग थे। और उन सभी ने ये कंफर्म किया कि उन्होंने नेता जी को दम तोड़ते देखा था। तीसरी बात टाइपे में हुए उनके क्रिमेशन के कम से कम 3 आई विटनिसेस हैं। और ऐसे तो बहुत से लोग हैं जो आपको ये बताएंगे कि वो नेता जी की अस्थियां लेकर टाइपे से टोक्यो गए थे। दूसरी थेयरीस को इन्विस्टिगेट करते हुए मुखरजी कमीशन ने ये दावे रिजेक्ट कर दिये कि फैजाबाद के भगबान जी या गुमनामी बाबा या बंगाल के शॉलमरी बाबा सुभाश चंदर बोस थे जो भेस बदल कर जी रहे थे। जन्वरी उन्निस सरसक में रेडियो मौस्को की हिंदी सर्विस ने ताशकंद से किसी सुभाश चंदर का भाशन रिले किया। इस घटना का जिक्र एक हिंदी अकबार विश्वनेता में छपा जिसे लेकर भारत की संसद में सवाल उठे। हाल ही में डी क्लासिफाइड किये गए बोस पेपर्स के मुताबिक भारत सरकार ने इंटेलिजेंस ब्यूरो के जरिये एक इनक्वाइरी शुरू की। लेकिन ये साबित नहीं हो पाया कि ये ब्रॉडकास्ट किस ने किया था। रशियंस ने इस भाशन की कोई आडियो रेकॉर्डिंग मुहया नहीं कराई। यानि इंक्वाइरी का कोई पुक्ता नतीजा नहीं निकला। सुभाष चंद्र बोस की मौत या गायब होने से जुड़ी कॉंट्रोवर्सी चारी रहती है। और ये राज और गहरा जाता है। लेकिन भारत के लिए सुभाष चंद्र बोस की इतनी एहमियत क्यों है। भारत की आजादी की लड़ाई में उनका रोल इतना इंपॉर्टेंट क्यों था। इन सवालों के जवाब क्या उन दिनों के हालात में छेपे हैं या उनकी जिंदगी के रहस्यों में। नेता जी सुभाष चंद्र बोस का जन 23 जनवरी 1897 को कटक के एक अमीर बंगाली परिवार में हुआ था। कलकत्ता में फिलोसिफी में बी ए करने के बाद बोनिस ओनिस में केमरिश में पढ़ने के लिए इंगलेंड गए थे। सिधार्ट सथभाई भी महा जाते हैं। Cambridge में नेता जी ने Fitzwilliam House के Fitzwilliam Hall में Moral Sciences की पढ़ाई की आज इसे Fitzwilliam College के नाम से जानते हैं College Archivist ने Cambridge में नेता जी के वो records दिखाए जो किसी ने कभी नहीं देखे थे ये handwritten records इस बात का सुबूत है कि Mr. Bose ने Cambridge University जॉइन की थी और 19 नवंबर 1919 को उन्होंने Cambridge University से ही अपनी डिग्री हासिल की University के ये records भी यही प्रूव करते हैं Cambridge में नेता जी ने जो साल गुजारे उनका उनके राश्ट्रवादी विजारों पर गहरा असर पड़ा होगा उनके पिता ने भी राय बहादूर का अपना टाइटिल अंग्रेजों को लोटा दिया था और नेता जी ने भी इंडियन सिविल सर्विस जॉइन करने से मना कर दिया ये भारत में क्रांती का दौर जो था 1882 में बंकिम चंद्र के नौविल आनंद मठ ने बंगाल में ब्रिटिश के खिलाफ जबरदस्त माहौल बना दिया नौविल से इंस्पायर होकर स्वामी प्रनावा नन ने 1917 में भारत सेवाश्रम संग बनाया वो अनुशिलन के एक सदस्य भी थे जो जुगांतर जैसी सीक्रिट सोसाइटीज के साथ मिलकर ब्रिटिश के खिलाफ लड़ रहे थे स्वामी प्रनावा नन के बोस वैमली से अच्छे रिष्टे थे अनुशिलन और जुगांतर जैसी सीक्रिट सोसाइटीज में फ्रीडम फाइटर्स अंडरग्राउंड रहकर देश को आजात कराने की आक्टिविटीज चलाते थे। लेकिन हमें ये बात भी ध्यान में रखनी चाहिए कि जब नॉन कोपरेशन मुव्मेंट के बढ़ने और महात्मा गांदी के आने से मास पॉलिटिक्स की शुरुवात हुई तो अनुशिलन और जुगांतर का हिस्सा रहे बहुत से लोग मास मुव्मेंट का भी हिस्सा बन 1909 और 1915 में उन्होंने जर्मुन्स की मदद से ब्रिटिशर्स को निशाना बनाया मकसद था ब्रिटेश इंडियन आर्मी में विद्रोह पैदा करना लेकिन वो दोनों कोशिशों में नाकाम्याब रहे पर विद्रोह की भाबना लोगों में बस चुकी थी ग्रांतिकारियों को ब्रिटेश इंडियन आर्मी में मौझूद विद्रोहियों से और ब्रिटेन के दुश्मनों से मदद की जरुवत थी और नेता जी ने बिलकुल यही किया ब्रिटिशर्स ने उन पर नज़र रखी थी केम्रिश में भी कर्णल हूँ टॉई की मिलिटरी इंटेलिजेंस सेक्शन तू ने उन पर कड़ी नज़र रखी कर्णल हूँ टॉई ब्रिटिश इंटेलिजेंस में थे वो हमेशा कहा करते थे कि वो MI2 ग्रूप में थे पर मुझे लगता है कि वो MI5 एजन थे उनने सब पैतालिस के बाद से ही टॉई को नेता जी का पीछा करने की जिम्मेदारी सौब दी गई थी वो नेता जी के पीछे पीछे केमरिस से साइगाउं गए और 1945 के बाद भी ऐसा करते रहे उन्होंने नेता जी को अरेस्ट करने और INA के पैसे को सील करने के ओर्डर दिये थे नेता जी से जुड़ी ब्रिटिश मिलिटरी इंटेलिजेंस की फाइल्स आज भी क्लासिफाइड है 1920 में केमरिश में अबानी मुखर जी ने सुभाष चंडर भोस को मौस्कोव में 4th Congress of the Common Turn में हिस्सा लेने के लिए इन्वाइट किया लेकिन नेता जी को गांधी जी के नॉन कोपरेशन मुव्मेंट में शामिल होने के लिए भारत प्लोटना था अबानी मुखर जी ने इसी सार ताशकन में Communist Party of India का गठन किया ब्रिटिशर्स उने गिरफदार करना चाहते थे इसी लिए अनुशीलन की मदद से वो चोरी छिपे भारत पहुचे सुभाष चंद्रबोस से उनकी कई मीटिंग्स होई बेंगॉल कॉंग्रिस लेफ्ट आइडियोलोजीज की तरफ काफी जोग चुकी थी और कुछ हद तक सुभाष चंद्रबोस में भी बेंगॉल कॉंग्रिस के लेफ्ट का इंफ्लूएंस बढ़ गया था 1930 में नेता जी कॉंग्रिस प्रेसिडेंट बन गए तब तक अबानी मुखर जी की मौध हो चुकी थी नेता जी ने जुगांतर और अनुशीलन के दूसरे लेफ्टिस मेंबर्स को कॉंग्रिस में शामिल कर लिया जिन में से एक कम्यूनिस्ट पार्टी आफ इंडिया के को फाउंडर एमेन रॉय भी थे 1940 में इन लेफ्टिस मेंबर्स की मदद से सुभाष चंद्र बोस दूसरी बार कॉंग्रिस के प्रेसिडेंट बने लेकिन बहत्मा गांधी की सहमती ना होने की वज़े से उन्हें वोपत छोड़ना पड़ा उसी साल सेकिंड वर्ड वार शुरू हुआ लेकिन सोवियत यूनियन और जर्मनी पहले ही एक नो वार पैक्ट पर साइन कर चुके थे ब्रिटिश प्राइमेनिस्टर विंस्टन चर्चिल के हिसाब से जर्मनी और रशिया इस बात पर सहमत थे कि अगर ब्रिटिश पावर कोलैप्स करती है तो भारत का जुकाव रशिया की तरफ बढ़ जाएगा अगर वो जेल में मर गया तो देश में हंगामा मच जाएगा लेकिन मैं क्या करूं सर वो किसी की सुनता ही नहीं है सुभाष की मौत सुभाष के जिन्दा रहने से ज्यादा खतरनाक साबित होगी मुझे नहीं लगता कि वो ज्यादा दिन जिन्दा रह पाएगा तो उसे आजाद कर दो घर जाने दो उसे क्या? लेकिन याद रहे उस पर हमारे आदमियों की नजर होनी चाहिए हमेशा हर वाक्त जुलाई 1940 में देश्द्रों के आरोप में कलकत्ता में सुभाष चंद्रबोस को हाउसरिस्ट में रखा गया इस बीच कम्यूनिस्ट पार्टी के लीडर अच्चर सिंग चिन्ना जिनने रुशियंस ने लार्किन्स का कोड नेम दिया था वो भारत के फ्रीडम स्ट्रगल से जुड़ी एक रिपोर्ट स्टैलिन को देने मौस को गए उन्होंने नेता जी को एक की प्लेयर बताया जब भी कम्यूनिस्ट लीडर्ज स्टालिन से मिलते थे तो वो सुभाज चंद्र बोस के बारे में जरूर बात करते थे वो नेता जी को पसंद करते थे पर जवारलाल नहरू को नहीं नेता जी ने हाउस रिस्ट के दौरान वहां से निकलने के बारे में सोचा वो कलकत्ता से निकलना नहीं चाहिए मैं नहीं चाहता वो गायब हो जाए मेरे हाथ में होता तो मैं पूरी जिन्दगी उसे जेल में रखता पर नेता जी भारत से भागने का प्लैन बना चुके थे 17 जनवरी 1941 की आधी रात के बाद नेता जी एलगिन रोट कलकत्ता के अपने घर से चुप चाप निकल गए सुभाष चंद्र बोस के ग्रैंड नेफ्यू अभी जीत रे बता रहे हैं कि नेता जी किस तरह उस दिन लोगों की नजरों से बच निकले थे प्लान बनाया था नेता जी के बड़े भाई श्री शरचंद्र बोस ने उन्होंने अपने दो साथियों को नौथ वेस्ट फरंटियर एजनसी भेजा था ताकि भागने के रास्ते और तरीके को समझा जा सके उस रात अपने घर से अपनी कार निकालने के बाद वो हावडा गए और वहां से जीटी रोड के रास्ते ये लोग धनबाद में बरारी नाम की एक जगे गए अठारे जन्वरी की रात उन्होंने गुमों से कालका मेल पकड़ी और पेशावर चले गए पेशावर से वो काबूल गए फरवरी 1941 में अच्छर सिंग चिन्ना ने भगतराम तलवार की मदद से सुभाष चंद्रबोस को बॉर्डर पार करवा कर काबूल भेज दिया काबूल में कॉन्टाक्ट्स की मदद से सुभाष चंद्रबोस ने एम्बैसडर पियाट्रो कौरोनी से एक इटालियन पासपोर्ट हासिल कर लिया अच्छली कौरोनी ने ही नेता जी की अफगानिस्तान से निकलने में मदद की थी क्यूंकि नेता जी की वाइफ एक सोवियत रशन थी इधर ब्रिटेन के एक स्पेशल ऑपरेशन्स एजिन्ट को टर्की के रास्ते यूरोप जा रहे सुभाष चंद्रबोस को रास्ते में ही खत्म कर देने के ओर्डर्स मिले उन्हें डर था कि नेता जी विदेश में तैनाथ ब्रिटेश इंडियन आर्मी के स्थैनिकों में विद्रोह बैदा कर सकते हैं लेकिन नेता जी एक नई इटालियन पहचान के साथ बरलिन जा रहे थे 17 जन्वरी 1941 को सुभाष चंद्रबोस कलकत्ता में अपने घर से चुकचाप निकल भागे फिर उन्होंने अपनी लंबी आत्रा शुरू की वो काल का मेल में बैठ कर गोमों से पेशावर तक पहुँचे पेशावर से अपने गाईट भगत राम तलवार के साथ नेता जी पैदल काबुल में दाखिल हुए काबुल से नेता जी कार चलाते हुए तर्मेज से होकर समरकंद पहुच गए समरकंद से वो सोवियत रेल नेकवक के जरिये मौस्को पहुच गए और मौस्को से लुफ्टवाफे एरग्राफ से वो बरलिन जर्मनी के टेंपिल हॉफ एरपोर्ट जा पहुचे अप्रेल 1941 में सुभाष चंद्रबोज, काउंट ओर्लैंडो मजोटा नाम के एक इटालियन के आइडेंटिटिटी पर जर्मनी पहुच गए नेता जी 1933 और 1929 के बीच कई बार बरलिन और आस्ट्रिया आ चुके थे वियना में उनकी एमिली शैंकल नाम की आस्ट्रियन पत्नी थी जर्मन्स ने मजोटा के भेस में आई नेता जी की अच्छी खातिरदारी तो की पर उन्हें उस इंसान तक नहीं पहुचने दिया जिसकी मदद नेता जी को चाहिए थी एक तरफ सोवियत यूनियन नेता जी की मदद कर नहीं सकता था या करना नहीं चाहता था दूसरी तरफ जर्मनी ने सोवियत यूनियन के साथ भारत में इंटेफेर ना करने का पैक्ट साइन कर रखा था लेकिन हाला जल्दी ही बदलने लगे जून 1941 में नाजीस ने रशिया के साथ किये अपने नो वार पैक्ट को तोड़कर उस पर हमला कर दिया हिटलर का प्लैन अब जर्मनी का दाइरा बढ़ाने का था रशिया के बाद अब बिटिश रूल वाले भारत पर भी कबजा किया जा रहा था सुभाष चंद्र बोस्ट ने प्रोपोजल रखा कि वो जर्मनी में इंडियन प्रिजनर्स और वार की एक रेजिमेंट बनाएंगे वो 40,000 कैदियों में से 3,000 भारतिय सैनिकों को इस काम के लिए चुनने में काम्याब भी हो गए नेता जी की फ्री इंडियन लीजन अब जर्मन आर्मी की एक रेजिमेंट बन गई जिसका नाम था वैमार्थ 1940 के शुरुवाती सालों में लोगों तक अपनी बात पहुँचाने के लिए प्रेस ज्यादा नहीं पहली हुई थी और लोगों की राए पर असर डाला जाता था प्रोपोगेंडा से और उस प्रोपोगेंडा में इस तरह के पोस्टर्स भी शामिल होते थे यहां आई एने और एक्सिस पावर्स, ब्रिटिशर्स और उनके अलाईस को पचारते दिख रहे हैं 1942 की गर्मियों में आखिरकार सुभाष चंद्रबोस की मुलाकात हिटलर से हो ही गई लेकिन कोई ठोस नतीजा नहीं निकला फिर कई महीने बाद हिटलर की नाच्ची आर्मी बैटल आफ स्टैलिंग्राट हार गई भारत पर जर्मनी के हमले के सारे प्लैंस रद्ध हो गए अब ब्रिटिशर्स के खिलाफ जंग में अपनी पकड़ बनाए रखने के लिए नेता जी के पास जेपैन के साथ अलाइंस करने के अलावा कोई और आप्शन ही नहीं था उस वक्त साउथ हीस्ट एशिया में जेपैन सबसे ताकत पर भाना जाता था ब्रिटिश प्रोपगेंडा ने सुभाष चंद्र बोस के इस नए अलाइंस को गंभीरता से नहीं लिया था 1942 में करीब 40,000 इंडियन सोल्जर्स की एक फौज ने मलेशिया और सिंगापुर में जापान के सामने सरेंडर कर दिया कैप्टिन मोहन सेंग इन सोल्जर्स को इंडियन नैशनल आर्मी में ले आए लेकिन लीडर्शिप को लेकर बेंगॉल के रेविल्यूशनरी राश बिहारी बोस के साथ उनके मतभेट थे जो अब एक जैपनीज सिर्जन थे सुभाष चंद्रबोस उनका अकेला ओप्शन बनकर उभरे जपैन ने हिटलर को इस बात के लिए मना लिया कि वो एक बिल्कुल नई सबमरीन फ्रांसपोर्ट कराए ताकि नेता जी को उसमें बिठाकर जर्मनी ले जाया जाए ये सबमरीन फरवरी उन्निस सत तालिस में नेता जी और उनके साथ ही आबिद हुसेन को लेकर कील्ट से रवाना हुई थी ये सबमरीन छुपते छुपते अट्लांटिक ओशन से होकर मैंने गैस कर पहुची यहाँ नेता जी जपैन की एक सबमरीन में आ गए जिसने उन्हें सुमात्रा में छोड़ दिया तब सुमात्रा जपैन के कंट्रोल में था जपैन के प्राइम इनिस्टर जनरल टोजो से मिलने के लिए सुभाष चनर बोज सुमात्रा से प्लेन में टोक्यो पहुचे जनरल टोजो नेता जी से बहुत इंप्रेस हुए और वो भारत को आसाद करवाने की कोशिशों में नेता जी की मदद करने को तैयार हो गए दो जुलाई उन्निस सत्यतालिस को नेता जी टोक्यो से सिंगापुर पहुचे यहां राश बिहारी बोस ने नेता जी को इंडियन नैशनल आर्मी और आजाद हिंद की प्रोविशनल गवर्मेंट दोनों का हेट बना दिया साथ जन्वरी 1944 को फील मार्शल तेराउची की लीडर्शिप में सदर्न जैपनीज आमी ने बर्मा से भारत पर हमला कर दिया आएने इस हमले का हिस्सा थी फरवरी 1944 में आएने भारत के आराकान और इंफाल सेक्टर्स में दाखिल हो गई लेकिन इस जीत की खुशी ज्यादा देर तक नहीं रही मैं 1944 तर जंग के हाला जपैन और आएने के खिलाफ हो गए ब्रिटन के पास फाइटर प्लेंस थे और साथ ही जपैन की सप्लाई लाइन्स भी तूट गए जिससे उनकी आर्मी कमजोर होती जा रही थी खराब मौसम और मलेरिया ने मुश्किले और बहा दी जुलाई आते आते आएने और जपैन की सेना एक साथ इंडियन टरिटरी से हटने लगी एक साल से भी कम समय में आएने के ज्यादतर सैनिकों ने रंगून में ब्रिडिशर्स के सामने सरिंडर कर दिया नेता जी बैंकोक लोट गए अब ये जंग आगे कैसे जारी रहने वाली थी 6 अगस्ट 1945 को अमेरिका ने हिरोशिमा पर एटम बॉम गिरा दिया तीन दिन बाद नाका साकी पर भी बॉम गिराया गया और सोवियत यूनियन ने मैंचूरिया पर भी हमला कर दिया हाला कि एशिया के दूसरे हिस्सों में जंग अभी भी जारी थी लेकिन जपैन ने सरिंडर कर दिया जिसकी वज़े से नेता जी के इरादे को गहरी ठेस पहुँची अब उन्हें अपने मकसद में जैपैन से कोई मदद मिलने की उम्मीद नहीं थी इसके बावजूद नेता जी को भारत की आजादी के लड़ाई तो जारी रखनी ही थी जिसके लिए उनके पास अब एक ही रास्ता बचा था सोवियत यूनियन की शरण में जाना ये आज भी पूरी तरह साफ नहीं है कि 18 अगस्त 1945 यानि उनकी मौत या गायब होने के बाद नेता जी का क्या हुआ लेकिन ये साफ है कि लोगों की नजरों से दूर रहते हुए भी सुभाष चंदर बोस ने भारत की आजादी की लड़ाई को जारी रखा Officially तो Britishers ने plane crash में नेता जी की मौत को मान लिया लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि उन्होंने नेता जी की खोच जारी रखी Author और historian प्रशांत मोरे अपना वक्त Paris और Pondicherry में बिताते रहते हैं ये बताते हैं कि इनके grandfather Leon Pruchandi जो Saigon में रहते थे वो Southeast Asia में नेता जी के operation का एक बहुत जरूरी हिस्सा थे Leon Pruchandi मेरे नाना थे जहां तक French Indo-China की बात है Leon Pruchandi Indian Independence Movement के main finances में से एक थे उन्होंने Secretariat of the Indian Independence League के functioning के लिए न सिर्फ अपना घर दे दिया था बलकि परिवार के लोग ये भी कहते हैं कि उन्होंने आयने Movement और Indian Independence League को लाखो रुपए भी दिये थे 1943 की गर्मियों में नेता जी साइगाउन गए जहां तब French rule था Leon Pruchandi ने उनके गले में सोने की एक निकलेस बहनाई इससे इन दोनों का रिष्टा और ट्रस्ट और भी मस्बूत हो गया साइगाउन में बहुत से अमीर भारतिये रहते थे और भारत की आजादी के लिए चलाई जाने वाले Indian Independence League और INA के आपरेशन्स के लिए प्रुशॉंडी उन पर डिपेंड करते थे मुझे अपनी माँ से जो information मिली है उसके आधार पर मैं कह सकता हूँ कि सुभाष चंद्रबोस ने 17 और 18 अगस्त 1945 की रात टुरेन में नहीं बिटाई थी जैसा की माना जाता है Official Records के मताबेग जस दिन नेता जी टाइपे के प्लेन क्रेश में मारे गए थे मोरे के हिसाब से उस दिन नेता जी वहाँ थे ही नहीं वो तो साइगाउन में लियोन प्रुशॉंडी के बंगले में थे नेता जी ने आयने के धेर सारे पैसो को प्रुशॉंडी को सौम दिया था 18 अगस्त 1945 को जपैन ने सरिंडर कर दिया और World War II खत्म हो गया वियेटमिन कहलाने वाले वियेटनमीज फ्रीडम फाइटर्स ने अब जैपनीज एड्मिनिस्ट्रेशन की जगें ले ली दो सितमबर 1945 को मेजर जनरल डगलस ग्रेसी 20th इंडियन डिविजन को कमान करते हुए साइगाउन पहुचे और वहाँ उन्होंने माशल्ला लगा दिया कई दिन बाद सुभाष चंद्रबोस को ढूनते हुए कर्णल हुटॉई साइगाउन में नजर आए कर्णल हुटॉई मुझे अपने घर ले गए फिर उन्होंने एक ड्रॉर खीची ये पूरी ड्रॉर धेर सारी फाइलों से भरी पड़ी थी मैं उन्हें उठाने लगी वो बोले बस इन्हें देख लो आप इन्हें ना चू सकती है ना पढ़ सकती है ये सब सुभाष चंद्रबोस से जुड़ी है वो मुझसे कहने लगे कि उनके पास कितना पैसा रहा होगा पता है टिन प्लांटेशन्स की कीमत, रबर प्लांटेशन्स की कीमत, चट्टियार्स ने उन्हें कितना दिया मैंने पुछा कितना पैसा होगा जवाब था इंडियन करंसी के हिसाब से करीब 72,000 करोर वियेट मिन ने ये पहचान कर ली कि प्रुशॉंडी ही सुभाष चंद्रबोस और आयेने के लिए मुख्य रूप से पैसा जुटाया करते थे मोरे को लगता है कि लिएन प्रुशॉंडी को पहले अंग्रेजों ने और उसके बाद फ्रांसीसियों ने तीन महीने तक लगातार तकलीफे दी थी बाद में साइगॉन के बॉट कटिनाट में फ्रेंच सीक्रेट पुलिस ने उन्हें रिहा कर दिया था लेकिन अपनी जिन्दगी के बाकी 21 बरसों में प्रुशॉंडी ने एक शब्द तक नहीं बोला साइगॉन में उनकी प्रापटीस को जब्द कर लिया गया उनकी फैमिली पॉंडिचेरी आकर बस गई जहां उनकी बाकी की जिन्दगी गुमनामी में बीती प्रुशैंडी के जिन्दगी से जुड़ा ये पहलू सुभाष चंद्र बोस के रास को और ज्यादा गहराता है हाँ अगर इंडिया की तरफ से रश्या के प्रेजिडेंट के पास एक ओफिशल रिक्वेस्ट आती है तभी सारे सवालों के जवाब मिल पाएंगे पर तब तक हम ओफिशली कुछ कह नहीं सकते क्या नेता जी 18 अगस्त 1945 के बाद रश्या में थे? क्या वही दटाशकेंट मैन है? अगर हाँ तो वो भारत क्यों नहीं लोटे? शायद इसलिए क्योंकि 26 जनवरी 1950 तक भारत ब्रिटन के प्रभाव में था क्या एक्सिस पावुष्स से मदद लेकर नेताजी ने ब्रिटिश क्राउन के खिलाफ युद्ध छेर दिया था? यह वज़य कुछ और ही थी कहीं सुभाश चंदर बोश से जुड़ा ये रहस्य खामोश रहने की कोई इंटरनेशनल कॉंस्पिरेसी तो नहीं? क्या इस से जुड़े सुबूत विदेशी आर्काइब्स में मौजूद हैं? क्या भारत सरकार के पास पहले से ही जवाब हैं? या फिर सच प्राइवेट इंवेस्टिगेशन्स के जरिये ही सामने आएगा?